नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों, साउथ की फिल्में ओरिजिनली तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ लैंग्वेज में बनती हैं। उसके बाद इन फिल्मों के हिंदी राइट्स बिकते हैं और इन फिल्मों के हिंदी राइट्स ओनर इसे हिंदी में मजे हुए डबिंग आर्टिस्ट से डब करवाते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों से कुछ ऐसे उल्लू के पट्टे प्रकट हो गए हैं जो किसी भी नई साउथ मूवी को हिंदी में डब करके उसे नेट पर अपलोड कर दे रहे हैं। इनकी घटिया डबिंग के चलते अच्छी से अच्छी मूवी भी कचरा हो जा रही है। दूसरी तरफ हिंदी ऑडियंस में साउथ मूवी का इतना क्रेज है कि लोग अनऑफिशियल डबिंग फिल्में भी देखने से नहीं चूक रहे हैं। फिलहाल दोस्तों, मैं किसी भी अनऑफिशियल हिंदी डब मूवी को सपोर्ट नहीं करता। हाँ, कुछ अनऑफिशियल फिल्में मैंने आपको ज़रूर रिकमेंड की है। मैं उन्हीं फिल्मों को आपको रिकमेंड करता हूं जिनकी डबिंग ठीक ठाक होती है। तो चलिए भाई, बातों को देते हैं विराम और शुरू करते हैं आज का फाड़ू वीडियो। 6.5 की आईएमडीबी रेटिंग वाली 118 तेलुगु लैंग्वेज की एक Action mystery thriller फिल्म है। साल 2019 में रिलीज हुई यह फिल्म अब ऑफिशियल डबिंग के साथ हिंदी में mission 118 के नाम से अवेलेबल हो चुकी है, जिसके स्टार कास्ट में नंदमुरी कल्याण राम, शालिनी पांडे और निविथा थॉमस जैसे सितारे देखे जा सकते हैं। फिल्म की कहानी में गौतम एक जर्नलिस्ट हैं और एक दिन जब वे एक रिसोर्ट के रूम नंबर 118 में सो रहे होते हैं तो वे सपने में एक लड़की की हत्या होते हुए देखते हैं। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब यही सपना उन्हें बार बार आने लगता है। अब परेशान होकर गौतम अपने सपने के पीछे की सच्चाई का पता लगाने निकल पड़ते हैं। अब क्या है गौतम के सपने की सच्चाई और वह लड़की कौन है जिसका सपना गौतम को बार बार आता है, इसका जवाब तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही मिलेगा। यकीन मानिए, यह फिल्म आपको लास्ट तक भरपूर मजा देगी। Link is description, please check it. 6.4 की आईएमडीबी रेटिंग वाली रेड तेलुगु लैंग्वेज की एक क्राइम मिस्ट्री फिल्म है। साल 2021 में रिलीज हुई यह फिल्म अब ऑफिशियल डबिंग के साथ हिंदी में रेड नाम से ही अवेलेबल हो चुकी है। राम पोथिनेनी, मालविका शर्मा और निविथा पेथुराज स्टारर इस फिल्म में राम पोथिनेनी ने डबल रोल का किरदार प्ले किया है। फिल्म की कहानी में सिद्धार्थ एक इंजीनियर हैं और आदित्य एक क्रिमिनल हैं। एक दिन आकाश नाम के एक लड़के का मर्डर हो जाता है और आकाश के मर्डर के इल्ज़ाम में पुलिस सिद्धार्थ को अरेस्ट कर लेती है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब आदित्य भी इसी केस में इन्वॉल्व हो जाता है।
अब आकाश को किसने मारा और इस हत्याकांड के पीछे का पूरा फ्लैशबैक क्या है, ये तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा। यकीन मानिए, इस फिल्म का क्लाइमेक्स देखकर आपका सिर घूम जाएगा। बताते चलें कि यह फिल्म साल 2019 की तमिल फिल्म थडम की रीमेक है। 7.8 की आईएमडीबी रेटिंग वाली जोगी हिंदी लैंग्वेज की एक period history thriller फिल्म है। दिलजीत और कुमुद मिश्रा स्टारर यह फिल्म 16 सितंबर 2022 से नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम हो रही है। यह फिल्म उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगे पर आधारित है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे राजनीतिक फायदे के लिए एक नेता वोटर लिस्ट में सिखों के नाम पर निशान लगाकर गुंडों को उन्हें मारने, काटने और उनका घर जलाने की खुली छूट देता है। वास्तव में जोगी एक ऐसी फिल्म है जो जाति, धर्म, संप्रदाय को किसी एक खास रंग देने की कोशिशों पर पानी फेंकती है। 6.8 की आईएमडीबी रेटिंग वाली देजावू तमिल लैंग्वेज की एक मिस्ट्री थ्रिलर फिल्म है। जुलाई 2022 में रिलीज हुई इस फिल्म के लीड रोल में अरुल निथि और मधु हैं। फिल्म की कहानी में एक नोवेलिस्ट अपनी कहानी में जो कुछ भी लिखता है वह वास्तविक जीवन में घटित होने लगता है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब उसके नोवेल की कहानी के ही आधार पर डीजीपी की बेटी ही किडनैप हो जाती है। परेशान होकर डीजीपी इस अजीबो-गरीब केस को सॉल्व करने के लिए एक अंडर कवर ऑफिसर विक्रम को बुलाती हैं। अब विक्रम किस तरह से इस जटिल केस को सॉल्व करते हैं ये तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा। दोस्तों, लास्ट तक इंगेज करके रखने वाली यह एक ऐसी इन्वेस्टिगेटिव मूवी है जिसका क्लाइमेक्स बेहद शॉकिंग है। Link is description, please check it. 4.6 की आईएमडीबी रेटिंग वाली चेजिंग तमिल लैंग्वेज की एक एक्शन क्राइम मूवी है। साल 2021 में रिलीज हुई इस फिल्म के लीड रोल में वरलक्ष्मी शरद कुमार और बाला सरवनन हैं। फिल्म की कहानी एक जाबाज पुलिस ऑफिसर लक्ष्मी की है। एक दिन वह एक लड़की को किडनैप होने से बचाती हैं, लेकिन इस किडनैपिंग का मकसद क्लियर नहीं हो पाता है। आगे लक्ष्मी कुछ पुलिस ऑफिसर की एक टीम बनाकर अलग-अलग लोकेशन पर गुंडों और ड्रग तस्करों को सर्च करती हैं। अब इन गुंडों और ड्रग तस्करों की चेजिंग के पीछे लक्ष्मी का क्या मकसद है ये तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा। ओके माय फ्रेंड्स, इन सभी फिल्मों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। आपके सुझाव और विचार कमेंट बॉक्स में सादर आमंत्रित हैं। Thank you, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।